हेलो स्टूडेंट्स, आज कविता के बहाने और बात सीधी थी पर इन दोनों कविताओं के प्रश्नोत्तर देखेंगे। कविता के बहाने पाठ का पहले सबसे पहले प्रश्न है, इस कविता के बहाने बताएँ कि घर सब घर एक कर देने के माने क्या है। जिसे कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। एनसीईआरटी ये पहले सीबीएसई की में भी यही बुक चलती है, तो इसमें से 2009 में और 2015 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसमें सब घर एक कर देने माने का क्या अर्थ है, ये पूछा गया है। तो इसका अर्थ है कि भेदभाव, अंतर व अलगाव को समाप्त करके सभी को एक जैसा समझना। जिस प्रकार बच्चे खेलते समय धर्म है, जाति है, संप्रदाय है, छोटा बड़ा, अमीर गरीब आदि का कोई भेदभाव नहीं करते हैं, उसी प्रकार कविता को भी किसी एक वाद या सिद्धांत या वर्ग विशेष की अभिव्यक्ति नहीं करनी चाहिए। ठीक है, कविता शब्दों का खेल है। कविता का काम समाज में एकता लाना है। ऐसा नहीं कि कविता के द्वारा हम किसी एक जाति, धर्म या किसी एक विचारधारा को ज़्यादा प्रश्रय दें। अगर ऐसा किया जाएगा समाज में बिखराव आता है। कवि का, एक साहित्यकार का ये धर्म होता है कि वह समाज को जोड़े, सबको एक कर दे। उड़ने, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, उड़ने और खेलने का कविता से क्या संबंध है? अथवा इसी प्रश्न को ऐसे पूछा जा सकता है, कविता के बहाने उसकी उड़ान और उसके खिलने का आशय स्पष्ट कीजिए।
तो यहाँ पर कवि ने बताया है कि चिड़िया एक जगह से दूसरी जगह उड़ती है। इसी प्रकार कविता भी हर जगह पहुँचती है। उसकी उड़ान चिड़िया की उड़ान से आगे है। चिड़िया की उड़ान तो सीमित होती है, लेकिन क्या है, कविता तो देश काल की सीमा से परे उड़ती चली जाती है, फैलती चली जाती है और वह हर जगह पहुँच जाती है, क्योंकि इसमें कल्पना की उड़ान होती है। कवि फूल खिलने की बात करता है तो फूल खिलने का मतलब यह है कि जैसे फूल इसके अपनी महक चारों ओर फैलाता है, उसी तरीके से कविता भी अपना इफ़ेक्ट जो है तो चारों ओर फैलाती है। जैसे फूल की खुशबू को सूंघ करके उससे सभी लोग क्या है, आनंदित हो जाते हैं। ठीक उसी तरीके से कविता के प्रभाव से सभी लोग आनंदित होते हैं। तो दूसरे शब्दों में यहाँ पर यह बताया कि कविता का जो आधार है वो प्राकृतिक वस्तुएँ हैं और वह लोगों को अपनी रचनाओं से मुग्ध कर लेते हैं। आशा ये है कि कविता के बहाने में उसकी उड़ान और उसके खिलने का मतलब यही है। उड़ान का मतलब यह है कि उस सर्वव्यापकता, हर जगह पहुँचना, और खिलने का मतलब यह है कि वह अपना प्रभाव चारों ओर फैला देती है, डालती है, जिससे सभी क्या है लोग उससे आनंदित होते हैं, मंत्रमुग्ध हो जाते हैं।
इसके बाद है कविता और बच्चों, है ना, इनकी समानांतर रखने के कारण क्या हो सकते हैं। कविता और बच्चे को समानांतर रखने के क्या कारण हो सकते हैं, इसमें से देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। जैसे कि हम लोगों ने पढ़ा है कि राइटर ने, कवि ने, जो पोएट ने यहाँ पर क्या किया है, कवि ने यहाँ पर चिड़िया और फूल से कविता को कंपेयर करता है, लेकिन इसके बाद में भी वो क्या है, उसने यह बताने का प्रयास किया है कि किसी भी हालत में ये उसके कंपेरेटिव उसके साथ नहीं दे सकते। या फिर क्या है, बच्चों को बताया बच्चे और कविता दोनों एक जैसी हैं, तो कविता और बच्चों के क्रीड़ा क्षेत्र का स्थान व्यापक होता है। जैसे बच्चे हैं, उनके खेलने का मैदान क्या है, खेलने का एरिया, कौन कौन से गेम खेलेंगे, है ना, कब तक खेलते रहेंगे, उसकी कोई सीमा नहीं होती है। बच्चे खेलते कूदते समय उसका समय का ध्यान नहीं रखते, जाति पाति का ध्यान नहीं रखते, धर्म का ध्यान नहीं रखते, संप्रदाय का ध्यान नहीं रखते हैं, ठीक है। वे हर जगह, हर समय, हर तरीके से खेल सकते हैं। उनके पास कुछ भी नहीं है, कोई इक्विपमेंट नहीं है, तो बस चलो बैठे बैठे क्या है, कोई ना कोई जो तो पहेली बूझने का गेम है, कुछ ना कुछ जो है तो चलो अंताक्षरी कर लेते हैं, चलो क्या है, है ना, अपना ये। और दूसरे हैं गेम है, छोटे छोटे गेम होते नहीं कहते हैं, कभी कह देते हैं चलो क्या है दस्ता पिंजी खेल लेते हैं, है ना, कभी कहते हैं चलो क्या है, और छोटे छोटे से ऐसे गेम्स जो है तो उसमें से वो कर दिया जाता है। छोटे छोटे ऐसे गेम्स जो है तो उसमें से दे दिए जाते हैं ना। इसमें क्या है कि कविता में जो है वो ठीक उसी तरीके से है, उसके भी कोई सीमा नहीं होती है। जैसे बच्चों की कोई सीमा नहीं होती गेम की, सिमिलरली क्या है इसमें कविता की भी कोई सीमा नहीं, उसका कोई भी बंधन नहीं। कविता भी क्या है? शब्दों का खेल है। शब्दों के इस खेल में जड़ है, चेतन है, अतीत है, वर्तमान है, भविष्य है, सभी जो तो उसके उपकरण मात्र हो सकते हैं, उसके खेलने का, उसके विषय वस्तु टॉपिक हो सकते हैं। ठीक है? और इसमें जैसे बच्चे निस्वार्थ भाव से खेलते हैं और उसमें कोई भेदभाव के खेलते हैं, ठीक उसी तरीके से कविता भी निस्वार्थ होती है। जिस तरीके से बच्चों की खेलने की सीमा क्या होती है, असीम होती है, ठीक उसी तरीके से कविता की कल्पना भी असीम होती है, उसकी कोई सीमा नहीं होती। क्वेश्चन नंबर फोर, कविता के संदर्भ में बिना मुरझाए महकने के माने का क्या अर्थ होता है? देखिए, यहाँ पर कवि कहता है कि कि फूल एक निश्चित समय पर खिलते हैं, उसका जीवन भी निश्चित होता है, लेकिन कविता के खिलने की कोई निश्चित सीमा, समय सीमा नहीं होती है। उसकी जीवन अवधि क्या असीमित है, वे कभी नहीं मुरझाती है, उसकी महक हमेशा फैली रहती है, फैलती रहती है। आप लोगों ने देखा होगा रहीम के दोहे, कबीर के दोहे हैं, आज भी क्या ये चलते जा रहे हैं। भाषा को सहूलियत से बरतने का क्या अभिप्राय है? भाषा को सहूलियत से बरतने का अभिप्राय क्या है? देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2008 में, 2012 में, 2013 में सीबीएसई में पूछा गया है। इसका अर्थ यह है कि कोई भी रचना करते समय कवि को आडंबरपूर्ण, भारी भरकम, समझ में न आने वाली शब्दावली का प्रयोग नहीं करना चाहिए। अपनी बात को सहजता से और व्यावहारिक भाषा से करना चाहिए ताकि आम लोग कवि की भावना को समझ सकें।
उसे शिल्प सौंदर्य पर ज़्यादा ज़ोर नहीं देना चाहिए, भाव सौंदर्य पर ज़्यादा ज़ोर देना चाहिए। ठीक है? माने उसे तड़क भड़क रचने के चक्कर में नहीं कि देखने में, सुनने में अच्छा लगे, ऐसा नहीं। केवल क्या है, क्या जो जिस बात को कभी कहना चाहता है, जिस मुद्दे को रखना चाहता है आम जनता के बीच में, उसे क्या है, तरीके से रख दे। सहूलियत से मतलब क्या है, तरीके से। बात और भाषा परस्पर जुड़े होते हैं, किंतु कभी-कभी भाषा के चक्कर में सीधी बात भी टेढ़ी हो जाती है। कैसे? बात का अर्थ है भाव और भाषा का अर्थ है उसे प्रकट करने का माध्यम। अब यहाँ पर बात और भाषा दोनों का चोली और दामन का संबंध है, किंतु कभी-कभी भाषा के चक्कर में सीधी बात भी टेढ़ी हो जाती है। मतलब ये है, इसका कारण ये है कि आदमी शब्दों के चमत्कार में उलझ जाता है। वह इस गलत फहमी का शिकार हो जाता है कि कठिन शब्द, नए शब्द का वह प्रयोग करे, है ना, जिससे कि लोग सुने, देखें तो उसकी सराहना करें, तालियाँ बजाएँ। तो अपनी प्रशंसा वहाँ पर जो कहना चाहता है उस बात को सेकेंडरी मान करके और अपने क्या है, अपने आप में क्या है, वो प्रशंसा के चक्कर में एक चमत्कार उसमें पैदा करना चाहता है। अर्थात उसमें क्या है, सिर्फ सौंदर्य पर ज़्यादा जोर दे देता है, भाव को सेकेंडरी कर देता है। ये यहाँ पर सबसे ज़्यादा दिक्कत तब हो जाती है, बात सीधी सीधी बात टेढ़ी तब हो जाती है।
मतलब भाव को केवल क्या है, भाषा का साधन नहीं बनाना चाहिए। भाव है, भाव अपने ढंग से, अपने फ्लुएंसी से बात को अपने आदमी को कहना चाहिए। उसमें क्या है, भाषाई चमत्कार, शिल्प सौंदर्य आदि की आवश्यकता उसमें नहीं होनी चाहिए कि अपने वहाँ पर क्या पता चले कि हम क्या है, शिल्प सौंदर्य उसमें दिखा रहे हैं। उसमें चमत्कार उत्पन्न करना जहाँ शुरू कर दिया तो वहाँ पर क्या है, उसका भाव सौंदर्य नष्ट होने लगता है। तो बात सीधी सीधी बात क्या है, टेढ़ी हो जाती है। बच्चों इसके बाद है, इसमें से मैच द कॉलम था। मैच द कॉलम में जैसे हम देखते हैं बिंब बताए गए हैं और उसका मतलब क्या है। बात की चूड़ी मर जाना, इसका मतलब है बात में कसावट का ना होना। जैसे कि चूड़ी होती है ना, चूड़ी मर जाती है तो फिर क्या वो नट कसता नहीं है। ठीक उसी तरीके से बात की चूड़ी मर जाएगी, अर्थात क्या है, जो आपको कहना है ना, वो बात क्या है, आप उस ढंग से नहीं कह पाते। बात की पेच खोलना, बात की पेच खोलना मतलब क्या है, बात में बात को सहज और स्पष्ट करना। बात को क्या है, सहज, सीधे सीधे साधे ढंग से, सरल ढंग से क्या है, उसे कहने का प्रयास करना, ठीक है, उसको स्पष्ट ढंग से कहने की कोशिश करना। बात का शरारती बच्चे की तरह खेलना, यानी बात को पकड़ में ना आना। पेच को कील की तरह ठोंक देना, मतलब क्या है, बात का प्रभावहीन हो जाना। जैसे पेच है उसको कील में क्या है आप की तरह उसे अगर ठोंक देंगे तो कील जरूर उसमें ठोंक देते हैं दीवार में, तो क्या उससे कसावट रहती है, लेकिन अगर पेच को दीवार में ठोकेंगे तो ढीला ढाला रहेगा वो। तो उसे ठोकना ना ठोकना किसी काम का नहीं रहता पेच। सिमिलरली क्या है, यहाँ पर बात भी क्या है, प्रभावहीन हो गया है, इसका मतलब ये होता है। बात का बन जाना मतलब क्या है, कथ्य और भाषा का सही सामंजस्य बनना। कथ्य में जो आप कहना चाहते हैं और जो आपकी भाषा है इसके बीच में सामंजस्य बन जाए।
आफ्टर देन स्टूडेंट्स, आप लोगों को अब अभी हम एक दो पत्र बताने जा रहे हैं। इन दोनों पत्रों को भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा। ये अभी आपका जो यूनिट टेस्ट होगा उस यूनिट टेस्ट में आप लोगों से पूछे जाएंगे। तो इन पत्रों में खास बात यह है कि औपचारिक और अनौपचारिक, है ना। तो पत्र औपचारिक पत्र है और अनौपचारिक पत्र होते हैं। औपचारिक पत्र जिसमें औपचारिकताएं जरूरी हैं। अनौपचारिक पत्र जो होते हैं जो परिवार में लिखे जाते हैं, जबकि औपचारिक पत्र कार्यालयीन होते हैं, ऑफिशियल होते हैं। इसमें से शिकायती पत्र हम आपको बता रहे हैं। पहला जैसे पत्र है, अपने क्षेत्र में पेड़ पौधों के अनियंत्रित कटाव, माने कटाई से मतलब है, को रोकने के लिए अपने जिलाधिकारी को एक पत्र, एक प्रार्थना पत्र लिखें। जिलाधिकारी में तो कलेक्टर से कहते हैं। तो सेवा में जिलाधिकारी महोदय, यहाँ पर कोई बदरपुर लिखा है तो कोई भी स्थान आप लिख सकते हैं। महोदय निवेदन है कि हम अब यहाँ पर अपना क्षेत्र लिख सकते हैं, जहाँ दक्षिणी दिल्ली के बदरपुर क्षेत्र के निवासी, तो आप क्या है वो यहाँ पर जो उचेहरा क्षेत्र का जो भी है, जहाँ जिस गांव का है उस गांव का नाम लिख सकते हैं। हमारे क्षेत्र में बहुत महीने, यानी कुछ महीने से पेड़ पौधों की बेरोक टोक कटाई हो रही है। इस अंधाधुंध जंगल की कटाई से हम लोगों का यह क्षेत्र पेड़ पौधों से लगभग क्या है, रहित, लगभग रहित सा हो गया, मतलब बिना पेड़ पौधे का हो गया है। चारों ओर एक वीरान जो तो दृश्य उपस्थित हो गया है। ठीक है, अब इसमें आप अपने ढंग से लिख सकते हैं। चारों ओर क्या है, कटे, कटे हुए पेड़ के ठूठे ही ठूठे दिखाई दे रहे हैं। इसमें इस क्षेत्र में के पर्यावरण पर बहुत गंभीर प्रभाव पड़ने लगा है। हवा जो पेड़ पौधों से सुलभ होती है लगभग क्या दुर्लभ हो रही है। फलतः वायु प्रदूषण तीव्र गति से बढ़ने लगा है। इससे विभिन्न प्रकार की स्वास्थ्य से संबंधित जो खतरनाक बीमारियों के फैलने की आशंका बढ़ती जा रही है। अतः अगर निकट भविष्य में इस प्रकार से बेरोक रोक टोक पेड़ पौधों के कटाई को नहीं रोका गया तो लोगों का जीना दुर्लभ हो जाएगा। आशा है कि आप इस दिशा में उचित कदम उठा करके हमें कृतार्थ करेंगे। इसके लिए हम आपके सदैव आभारी रहेंगे। धन्यवाद, भवदीय। और अपना लिख दिया उस क्षेत्र के निवासी और दिनांक डाल दिया। स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से क्या है, ये एक नमूना है और इस नमूने के आधार पर आप क्या है, अब यहाँ पर विषय नहीं लिखा है, जबकि आपको यहाँ बीच में क्या है, सेवा के बीच में अब यहाँ पर और महोदय के बीच में यहाँ पर विषय लिखा जाए, विषय भी लिखा जाना चाहिए, है ना। सेकंड है क्वेश्चन है, इसमें क्या इस पत्र की जो मैंने इसमें क्या है, दो यहाँ पर एक कमी ये है कि सेवा में यहाँ पर जो जहाँ पर पत्र भेजने के बाद है और जब आगे महोदय यहाँ पर पत्र भेजने वाले अधिकारी का जो पूरा एड्रेस किया गया उसके बीच में और महोदय के बीच में क्या है, क्या है, विषय होना चाहिए। और विषय में क्या है, जैसे फर्स्ट वाले में विषय में क्या है, पेड़ों की कटाई रोकने बाबत, रुकवाने, ठीक है, पेड़ों की कटाई रुकवाने बाबत, जब <clears throat> पेड़ों की कटाई रोकने हेतु के लिए प्रार्थना पत्र हो जाएगा, ठीक है। जबकि यहाँ पर क्या हो जाएगा, विषय में यहाँ पर लिख देंगे जल भराव की समस्या। तो विषय में जब लिख दिया जाता है तो अधिकारी को क्या होता है, उस बात को समझने में कि किस मैटर का एक जो है तो पत्र है, आसान होता है, उसे लिखा जाना चाहिए। लेकिन इस पत्र में नहीं है विषय, तो ज़रूर आप लोग विषय जरूर लिखिए। सेवा में स्वास्थ्य अधिकारी महोदय, नगर पालिका, मान लीजिए क्या उचेहरा, विषय जल भराव की समस्या, महोदय निवेदन है कि हम उचेहरा निवासी हैं। गत दिनों भयंकर वर्षा के कारण से इस क्षेत्र में जगह जगह पानी भर गया है। नालियाँ और सीवर के बंद होने के कारण से सड़कों की बिगड़ी हुई दशा के कारण से जल पाइप कहीं कहीं फट गई है।
परिणाम स्वरूप पानी की बाढ़ सी आ गई है। आपके विभाग के संबंधित कर्मचारी बिल्कुल ही इस तरफ़ ध्यान नहीं दे रहे। यही कारण है कि इस क्षेत्र में चारों ओर पानी ही पानी दिखाई दे रहा है। इससे न केवल आवागमन की बहुत बड़ी असुविधा उत्पन्न हो गई है, बल्कि विभिन्न प्रकार की बीमारियों के भी फैल जाने की आशंका बढ़ गई है। अतएव आपसे सादर अनुरोध है कि आप इस दिशा में यथाशीघ्र उचित कदम उठा करके हमें कृतार्थ करें। इसके लिए हम सदैव आपके आभारी रहेंगे। भवदीय उचेहरा क्षेत्र निवासी दिनांक। तो बच्चों, इस तरीके से हम क्या तैयार करेंगे। क्वेश्चन आंसर हो गए, थ्री चैप्टर रहेंगे आपके कोर्स के सिलेबस में, प्लस पत्र आपसे पूछा जाएगा। ठीक है, तो दोनों पत्र तैयार कर लीजिए। थैंक्स।